अयोध्या में राम मंदिर के उद्घाटन के मौके पर बिहार से भी बड़ी संख्या में श्रद्धालुओं के जाने की तैयारी है। 22 जनवरी को भव्य राम मंदिर का उद्घाटन होना है, लेकिन वहां पहुंचने का सिलसिला 15 जनवरी के आसपास से ही शुरू हो जाएगा। यात्रियों की सुविधा को देखते हुए रेलवे कई स्पेशल ट्रेनों का परिचालन करने का विचार कर रही है। रेलवे सूत्रों की माने तो 15 से 25 जनवरी के बीच 18 जोड़ी ट्रेनें अयोध्या से बिहार के प्रमुख स्टेशनों के लिए चलाई जाएगी। फिलहाल इन स्पेशल ट्रेनों की टाइमिंग बनाई जा रही है। इधर पटना से अयोध्या की ओर जाने वाली ट्रेनों में बुकिंग की मांग बढ़ती जा रही है। पटना और आसपास के स्टेशनों से भी कई ट्रेनों का परिचालन किया जाता है। ऐसे ही कुछ ट्रेनों की जानकारी आज हम आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहले बात गाड़ी संख्या एक सौ चौंतीस तिरासी फरक्का एक्सप्रेस, जो पटना से सुबह चार बजकर पचपन मिनट पर खुलकर शाम को तीन बजकर छह मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। ये सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शनिवार को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ बत्तीस सैंतीस पटना कोटा एक्सप्रेस, जो पटना से सुबह के ग्यारह बजकर पैंतालीस मिनट पर खुलकर शाम सात बजकर बयालीस मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। यह मंगल, शनि, रवि को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ इक्यानवे छियासठ साबरमती एक्सप्रेस, जो पटना से करीब 10 किलोमीटर दूर सोनपुर स्टेशन से सुबह के आठ बजकर बारह मिनट पर खुलकर छह बजकर चौदह मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। यह ट्रेन सोम, बुध, शनिवार को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ ग्यारह चौबीस ग्वालियर बरौनी मेल, जो पटना से 10 किलोमीटर दूर सोनपुर स्टेशन से रात के दस बजकर पचास मिनट पर खुलकर सात बजकर आठ मिनट पर मनकापुर पहुंचती है। इस स्टेशन से अयोध्या की दूरी मात्र 28 किलोमीटर है। यहाँ से आप बस, ऑटो या कैब से अयोध्या जा सकते हैं। यह ट्रेन प्रतिदिन संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ नब्बे चौवन मुजफ्फरपुर सूरत एक्सप्रेस पटना से 13 किलोमीटर दूर हाजीपुर रात के नौ बजकर पाँच मिनट पर पहुंचती है और यहां से खुलकर सुबह के पाँच बजकर अड़तालीस मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। यह ट्रेन मात्र रविवार को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ पच्चीस उनतीस पाटलिपुत्र लखनऊ जंक्शन एक्सप्रेस पाटलिपुत्र से शाम साढ़े चार बजे खुलकर रात के ग्यारह बजकर पचास मिनट पर गोंडा पहुंचती है। यहाँ से अयोध्या की दूरी मात्र 46 किलोमीटर है। यहाँ से आप बस, ऑटो या कैब के माध्यम से अयोध्या जा सकते हैं। यह ट्रेन सोमवार, मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार और शनिवार को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ तीस उन्नीस बाघ एक्सप्रेस पटना से 13 किलोमीटर दूर हाजीपुर स्टेशन से सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर खुलेगी और शाम नौ बजकर बीस मिनट पर गोंडा पहुंचती है। यहाँ से अयोध्या की दूरी मात्र 46 किलोमीटर है। यहाँ से आप बस, ऑटो या कैब के माध्यम से अयोध्या जा सकते हैं। यह ट्रेन प्रतिदिन संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ पचास तिरासी छपरा फरीदाबाद एक्सप्रेस पटना से 46 किलोमीटर दूर छपरा से शाम छः बजे खुलकर रात के दो बजकर छप्पन मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। यह ट्रेन प्रतिदिन संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ तेईस इक्यानवे श्रमजीवी एक्सप्रेस पटना से सुबह साढ़े दस बजे खुलकर अयोध्या से 60 किलोमीटर दूर सुल्तानपुर शाम को पाँच बजकर आठ मिनट पर पहुंचती है। यहां से आप अयोध्या अन्य माध्यमों से जा सकते हैं। गाड़ी संख्या एक सौ छियालीस उनचास सरयू यमुना एक्सप्रेस हाजीपुर से दोपहर बारह बजकर पैंतालीस मिनट पर खुलकर रात नौ बजकर छप्पन मिनट पर अयोध्या पहुंचती है। यह ट्रेन मंगलवार, शुक्रवार और रविवार को संचालित होती है। गाड़ी संख्या एक सौ पच्चीस तिरपन वैशाली एक्सप्रेस और गाड़ी संख्या एक सौ पच्चीस तेईस न्यू जलपाईगुड़ी नई दिल्ली एक्सप्रेस सोनपुर से खुलेगी और अयोध्या से 46 किलोमीटर दूर गोंडा स्टेशन पहुंचती है। यहां से आप बस, कैब, ऑटो के माध्यम से भी अयोध्या जा सकते हैं। पटना से local18 के लिए सच्चिदानंद की रिपोर्ट।